Precise Supreme Carrommen, ये है मेरे हाथ में एक ब्रांड न्यू carrom जो अभी अभी मार्केट में लॉन्च हुआ है। ब्रांड क्लेम कर रहा है कि ये एक बेहतरीन क्वालिटी का carrom है। तो आइए देख लेते हैं कि कैसा है ये carrom, बेस्ट है या फिर वर्स्ट। ये है बॉक्स मेरे हाथ में, सिंपल सा बॉक्स है, स्वीट सा बॉक्स है। कुछ लोगों को पसंद आ सकता है, कुछ लोगों को नहीं। प्रिसाइज जाना जाता है कि पैकेजिंग बहुत ही बेहतरीन तरह की उन लोग की होती है, बहुत ही क्रिएटिव होती है। लेकिन यहाँ पर सुप्रीम कॉइन सेट के लिए मेरे हिसाब से बॉक्स को थोड़ा सिंपल रखा गया है, जिससे मुझे पर्सनली कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। बॉक्स ओपन करते ही सबसे पहली चीज़ जो मेरी नज़रों से बिल्कुल भी नहीं बचेगी, मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आ रही है, वो है इन कॉइन सेट का कलर। वाइट, रेड, ब्लैक तीनों ही बिल्कुल एक दूसरे से अलग है और ये एक बहुत ही अच्छी बात है। अगर आप उन लोगों में से है जो वाइट और क्वीन के बीच में अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं, तो ये कॉइन सेट आप लोगों के लिए एक अच्छी चॉइस हो सकती है। वैसे मेरा भी ये प्रॉब्लम है, वाइट क्योंकि थोड़ी सी ब्राउन होती है और क्वीन सिमिलर दिखती है, तो उस वजह से काफ़ी बार मैं पूछ लेता हूँ कि कौन सी वाइट है और कौन सी क्वीन। तो ये एक हमारे लिए एक अच्छी चॉइस हो सकती है। इसके बाद डिज़ाइन पर आ जाते हैं। इन कॉइन्स को हाथ में लेने के बाद आप ज़रूर देखेंगे कि ये कॉइन एक अलग तरह की कॉइन है, एक यूनिक तरह की कॉइन है जो बाकी carrom से थोड़ी सी अलग दिखती है। इसकी एक स्पेशल बात यह है कि कॉइन का डिज़ाइन आउट बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो हर एक कॉइन का जो डिज़ाइन है वो बिल्कुल सेंटर में है और ये एक बहुत ही अच्छी बात है। तो इसका डायामीटर एंड थिकनेस इतना एक्यूरेट और सेम है, इसका अंदाज़ा मैं तभी लगा लिया जब मैं इन कॉइन्स को बाहर निकाल कर कॉइन्स को सेट कर रहा था, ब्रेक अरेंज कर रहा था, तब मुझे ऐसा लग ही नहीं रहा था कि मैं उन्नीस कॉइन अरेंज कर रहा हूँ। ट्रस्ट में मुझे ऐसा फील हो रहा था कि एक ही बड़ा कॉइन है वो मैं सेट कर रहा हूँ और बाकी उन्नीस कॉइन तो है ही नहीं। इतनी ज़्यादा एक दूसरे से चिपक रही थी ये कॉइन्स और बहुत ही आसानी से सेट हो रही थी। इसकी वजह से मैंने ब्रेक मार के देखा तो ब्रेक भी काफ़ी अच्छा खुल रहा है और इन इन कॉइन्स में ब्रेक टू मारने में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा और ब्रेक करने में भी बहुत मज़ा आएगा। ब्रांड क्लेम करता है कि इन कॉइन्स पर वेदर का इम्पैक्ट बिल्कुल भी नहीं होता। इसको समझने के लिए मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण देना चाहूँगा। आपने नोटिस करा होगा कि बारिश के मौसम में आपके घर का अगर लकड़े का कोई दरवाज़ा है तो वो थोड़ा सा जाम हो जाता है और वहीं पे गर्मी के दिनों में वो बहुत ही फ्री हो जाता है। तो इसका सीधा सीधा मतलब है कि जो लकड़ी होती है उस पर वेदर का इम्पैक्ट होता है। कॉन्ट्रैक्शन और एक्सपांशन ये होता है वेदर की वजह से। लेकिन ब्रांड क्लेम कर रहा है ये भी कॉइन वुडन की है, वुड की बनी हुई है, लेकिन वेदर का इम्पैक्ट इन कॉइन्स पर बिल्कुल भी नहीं होगा। इसकी वजह ये है कि इसको एक स्पेशल प्रोसीजर से बनाया जाता है जिसको बोलते हैं सीजनिंग, सीजनिंग प्रोसीजर। जिसकी बात क्या होता है कि इनकी जो कॉइन्स के अंदर का जो मॉइस्चर होता है, जो नमी होती है, वो पूरी तरह से निकाल दी जाती है और उसके बाद इनको शेप दिया जाता है, जिसकी वजह से इनमें जो वेदर का इम्पैक्ट है वो बिल्कुल नील हो जाता है। अगर आप इन कॉइन्स को करीब से देखेंगे, हाथ में लेकर के देखेंगे, तो आप नोटिस करेंगे कि इन कॉइन्स के ऊपर एक स्पेशल तरह का कोटिंग किया गया है, जिसकी वजह से ये कॉइन दिखने में खूबसूरत दिख रहा है। इनकी वजह से इसकी लाइफ बढ़ जाती है और जिसकी वजह से इसकी स्मूथनेस भी थोड़ी सी बढ़ जाती है। बाकी कॉइन से मैंने इसकी रनिंग भी कंपेयर किया, इसकी रनिंग थोड़ी सी ज़्यादा है। इसके अलावा अगर मैं बात कर रहा हूँ स्ट्रोक्स में, तो glance, brush, connection, press shot जैसे कुछ शॉट है जिनमें कॉइन्स की डेंसिटी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये कॉइन्स सब में खरा उतर रहा है। हर एक स्ट्रोक मैंने काफ़ी बार मार के देखा तो ये कॉइन्स कहीं भी मुझे कम नहीं लगा। तो ये एक परफेक्ट कॉइन है मेरे हिसाब से। डेंसिटी मुझे लग रही है कि थोड़ी सी कम है, लेकिन अगर इसकी डेंसिटी बढ़ा दी जाए तो सिर्फ यही होगा कि जो वाइट वुड है वो हमें ब्राउन वुड यूज़ करना पड़ेगा, यानी कि ब्रांड को ब्राउन लकड़ी यूज़ करनी पड़ेगी। फिर से वही कन्फ्यूजन हो जाएगा, वाइट और ब्राउन जो कन्फ्यूजन होता है क्वीन एंड वाइट आइडेंटिफाई करने में, वो कन्फ्यूजन इसमें हो सकता है। तो इसका जो डेंसिटी है वो मोर देन इनफ है, लेकिन थोड़ा सा और ज़्यादा होता तो ये एक बहुत ही नेक्स्ट लेवल का कॉइन सेट होता। हालांकि ये अभी भी एक बहुत ही बेहतरीन कॉइन सेट है और अगर आप लोग अगर ये कॉइन खरीदेंगे तो आप बिल्कुल भी निराश नहीं होंगे और आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा इन कॉइन्स पर खेलने में। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। मैं आपको हंड्रेड परसेंट ये कॉइन्स रिकमेंड कर रहा हूँ, आप बिल्कुल खरीद सकते हैं, आपको बहुत ज़्यादा अच्छे लगेंगी और ये कॉइन्स वाकई में बहुत ज़्यादा अच्छी है। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट में मुझे नीचे बताइए वीडियो आपको कैसा लगा है। उसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही carrom रिलेटेड वीडियोस लेके आता रहता हूँ। Stay blessed, stay focused, keep playing and keep loving carrom. Bye bye and see you in the next one.